नमस्कार, मैं हूं Hanuman Poonia और आप देख रहे हैं Aapni News. युवाओं के लिए एक प्रेरणास्त्रोत, एक मिसाल कायम करने वाले, पूरी ज़िंदगी समाज हित में काम करने वाले सच्चे देशभक्त मास्टर सुबेसिंह चाहरवाला अब हमारे बीच नहीं रहे हैं। सुबेसिंह चाहरवाला का 4 जनवरी 2020 को देहांत हो गया है। सिरसा जिला के हर गांव से बच्चा बच्चा उनको हमेशा उनके द्वारा किए गए सामाजिक कार्यों के लिए उनको हमेशा याद रखेगा। सुबेसिंह चाहरवाला के जीवन परिचय की अगर बात करें तो सिरसा शहर से करीब 50 किलोमीटर दूर राजस्थान सीमा से सटे गांव चाहरवाला में उनका जन्म 15 मार्च उन्नीस को हुआ था। स्कूली पढ़ाई उन्होंने अपने गांव से शुरू की और ग्रेजुएशन सिरसा के नेशनल कॉलेज से शुरुआत की। इस दौरान वो छात्र राजनीति में सक्रिय हुए और छात्र हितों की लड़ाई लड़नी शुरू की। कई आंदोलन उन्होंने छात्र हित में किए और सितंबर उन्नीस सौ नवासी में वो छात्र नेता का चुनाव उन्होंने लड़ा और वो चुनाव उन्होंने बड़े जीत के साथ, बड़े मार्जिन के साथ उन्होंने ये चुनाव जीता था। छात्रों के हितों की आवाज़ उठाने वाले सुबेसिंह चाहरवाला पढ़ाई में भी काफ़ी मेधावी थे और वो अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्नीस सौ पचानवे में सरकारी अध्यापक के तौर पर अपना नई करियर, नया एक शुरुआत उन्होंने की। अध्यापक बनने के बाद सामाजिक हित की लड़ाई लड़नी उन्होंने जारी रखी।
बात मैं उनकी स्टूडेंट लाइफ की बताऊँ तो जैसे ही वे वो कॉलेज में आए, उनके अंदर नेतृत्व का गुण बड़ा था। आते ही सबसे पहले दूसरे साल में ही वो क्लास के सीआर बने और सीआर के बाद में जब हम प्लस टू में थे, वो ग्रेजुएशन फाइनल में थे, उस टाइम कामरेड ग्रुप से वो सेक्रेटरी के पद पे खड़े हुए और काफ़ी भारी मतों से वो सेक्रेटरी के पद पे विजयी हुए और स्कूल में जो गांव से लगभग बच्चे आते थे उनकी मदद के लिए वो हमेशा तैयार रहते थे और बहुत उनके काम करवाए, उनके साथ दिन रात काम करने में मस्त थे, बहुत बढ़िया काम किया था। उसकी बाद की बात कहूँ तो मैं धीरे धीरे वो दो हज़ार सॉरी उन्नीस सौ पचानवे में गवर्नमेंट सर्विस में आ गए।
नई सुबह नाम से उन्होंने एक संस्था बनाई जिसके अंदर सिरसा जिला के काफ़ी जो सामाजिक लोग हैं उनको उन्होंने अपने साथ जोड़ा और कई सामाजिक कार्य उन्होंने उस संस्था के माध्यम से शुरू किए, जिसमें मुख्य तौर पर बेटियों को बढ़ावा देने के लिए लोगों को जागरूक किया और बेटा और बेटी में कोई फ़र्क नहीं है ये मैसेज उन्होंने दिया। और जिसके लिए उन्होंने ज़िला में कहीं पे भी जब बेटी के जन्म पर कुआं पूजन होता तो उस परिवार को सुबेसिंह चाहरवाला अपनी संस्था के माध्यम से सम्मानित भी उन्होंने किया। उन्होंने जिला के सैकड़ों गांव में हजारों बेटियों के जन्म पर उनके परिवार को सम्मानित किया। वहीं कई सामाजिक बुराई जिसमें मृत्यु भोज, दहेज प्रथा, बाल विवाह पर भी लोगों को जागरूक करने का काम किया। इसके अलावा शहीदों के सम्मान में नई सुबह संस्था के माध्यम से हर वर्ष जिला भर में लगी शहीदों की प्रतिमाओं की साफ सफाई और देखरेख भी उन्होंने अपने स्तर पर टीम के साथ करते रहे।
भारत माता की जय, भारत माता की जय, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, भारत माता की जय। जब तक सूरज चांद रहेगा शहीदों का नाम रहेगा, जब तक सूरज चांद रहेगा शहीदों का नाम रहेगा, जब तक सूरज चांद रहेगा शहीदों का नाम रहेगा। राजगुरु सुखदेव भगत सिंह अमर रहे, अमर रहे, अमर रहे। राजगुरु सुखदेव भगत सिंह अमर रहे, अमर रहे, अमर रहे। भारत माता की जय।
बात अगर उनके संघर्षों की बदौलत क्या-क्या विकास कार्य विशेष तौर पर चोपटा में हुए तो मैं बता दूं कि चोपटा के अंदर लगातार चोपटा के विकास को लेकर उन्होंने छः साल तक लड़ाई लड़ी। छः साल में उन्होंने कई आंदोलन यहाँ किए और आज जो चोपटा है वो जो देन है वो सुबेसिंह चाहरवाला की है। मैं बता दूं कि इस उन्होंने नई सुबह संस्था के अलावा चोपटा विकास मंच के नाम से एक और संगठन बनाया और ख़ुद उनके उसके संयोजक बनकर कई आंदोलन किए, जिसमें बात चाहे उप तहसील के सामने धरने देने की हो, चाहे हस्ताक्षर अभियान चलाकर डेढ़ लाख लोगों के हस्ताक्षर करवाकर सरकार को भेजने की बात हो, या फिर युवाओं के साथ मिलकर एक हज़ार मोटरसाइकिलों की यात्रा को विभिन्न गाँवों से होते हुए जिला मुख्यालय तक पहुंचकर डीसी को चोपटा की विभिन्न मांगों को पूरा करवाने के लिए ज्ञापन देने की हो। आज चोपटा के अंदर जो तहसील है, जो बस स्टैंड है, जो अनाज मंडी है, जो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र है, वो सब सुबेसिंह चाहरवाला की नई सुबह संस्था चोपटा विकास मंच और युवा क्लब एसोसिएशन की ही देन है।
चोपटा के विकास के लिए लगातार छः साल तक संघर्ष करने वाले सुबेसिंह चाहरवाला के जो घनिष्ठ क्लोज रहे और यहाँ पर उन्होंने जिस तरह से ये चोपटा के अंदर आंदोलन किए थे, उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले सोनू भाटी, जो कि चोपटा के युवा क्लब एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं और उनके साथ इन्होंने काफ़ी ज़्यादा काम किया है, तो उनसे हम बात करेंगे, उनसे पूछेंगे कि सुबेसिंह चाहरवाला का आज के चोपटा के अंदर जो विकास कार्य हुए हैं तो उसमें उनका क्या अहम भूमिका मानते हैं। जी।
आज बहुत ही बड़ी दुख की खबर है, मास्टर सुबेसिंह चाहरवाला जी का सुबह देहांत हो गया, जो कि कैंसर से काफ़ी समय से पीड़ित थे। चोपटा क्षेत्र के आज अगर इलाके की विकास की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा संघर्ष है, जैसे कि चोपटा के लिए बस स्टैंड, आज चोपटा में तहसील, सीएससी और अनाज मंडी है, वो सुबेसिंह चाहरवाला की देन थी। उन्होंने आवाज़ उठाई, युवाओं के लिए एक बहुत बड़े प्रेरणा स्रोत थे। आज चोपटा क्षेत्र के लिए ही नहीं, पूरे सिरसा जिला के लिए बहुत बड़ी क्षति हुई है। बहुत ही अच्छे और गरीब साधारण परिवार से उठे हुए व्यक्ति थे और बहुत संघर्ष किया था हमारे चोपटा इलाके के लिए।
उसमें उन्होंने डिमांड भी की थी, जिसमें तहसील का दर्जा दिलवाना था चोपटा को और बस स्टैंड बनवाना था और काफ़ी अन्य मांगे थी और वो उनकी पूरी भी हुई।
सुबेसिंह चाहरवाला में देशभक्ति काफ़ी कूट कूट कर भरी हुई थी। इसका प्रमाण ये है कि उन्होंने शहीद भगत सिंह ब्रिगेड से वर्ष 2017 में ज्वाइनिंग की थी और शहीद भगत सिंह ब्रिगेड के जो संचालक हैं वो भगत सिंह के परपोत्र हैं यादविंदर सिंह संधू, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उस संस्था के। और इस संस्था से सुबेसिंह चाहरवाला 2017 में जुड़े और सिरसा जिला के संयोजक के तौर पर उनको नियुक्ति दी गई थी और उसके बाद उन्होंने इस संस्था से जुड़कर अनेक गांवों के अंदर शहीदों की प्रतिमाएं लगवाने का काम शुरू करवाया। इसके लिए उन्होंने ग्रामीणों, ग्राम पंचायतों को जागरूक करने के लिए विशेष अभियान भी चलाया। इस जागरूकता का ही परिणाम था कि उन्होंने 23 मई 2018 को 11 घंटों में 13 विभिन्न गांवों में 16 प्रतिमाओं का अनावरण शहीद भगत सिंह के प्रपौत्र यादविंदर सिंह संधू से करवाया और विश्व रिकॉर्ड बनाया, जो कि Limca book of world record के अंदर दर्ज हो चुका है।
इस कीर्तिमान की बदौलत सुबेसिंह चाहरवाला को केंद्रीय मंत्री, उस टाइम के जो केंद्रीय मंत्री थे रविशंकर प्रसाद, उन्होंने दिल्ली में आयोजित सम्मान समारोह में उनको सम्मानित किया था।
उसकी बाद की बातें हम करें तो उन्होंने अपने एक शहीद भगत सिंह ब्रिगेड, जो जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष है यादविंदर संधू, भगत सिंह जी के पोते, उसको ज्वाइन किया। वो डिस्ट्रिक्ट के प्रभारी थे और मुझे उन्होंने डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट के तौर पे अपनी टीम में लिया। हमने सभी ने, साथियों ने मिलकर के काम किया और एक दिन में 16 प्रतिमाएं शहीदों की लगा करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया, जो बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में आज दर्ज है।
भले ही सुबेसिंह चाहरवाला आज हमारे बीच में नहीं है, लेकिन उन्होंने जो संघर्ष किया है और उस संघर्ष के बाद जो परिणाम निकले हैं उसको हमेशा याद रखा जाएगा। वो जो संघर्ष है छः साल की, विशेष तौर पर अगर चोपटा की बात करें तो छः साल का उनका जो संघर्ष है वो यहाँ के लोग नहीं भूल पाएंगे। इसके अलावा शहीदों के सम्मान में जो उन्होंने विश्व रिकॉर्ड बनाया है वो भी अपने आप में अनोखा है और उस वजह से उनको हमेशा याद रखा जाएगा।